नमस्कार, आप देख रहे हैं NMF News और आपके साथ मैं हूं NAMRATA चौधरी। Kejriwal जेल की सलाखों के पीछे हैं और बाहर उनकी पार्टी और सरकार कौन चला रहा है, इसको लेकर असमंजस की स्थिति है। सवाल बहुत सारे हैं, जवाब किसी के पास नहीं। सबसे पहले आप सुनीता Kejriwal की जो पूरी भूमिका रही है इस प्रकरण में, उस पर ध्यान दीजिए। इस वक्त सुनीता Kejriwal दूसरे नंबर पर हैं, यानी Kejriwal के जस्ट बाद। संजय सिंह कहां गए, सवाल है। मनीष सिसोदिया कहां गए, सत्येंद्र जैन, भगवंत मान, Raghav चड्ढा, जो नेता ये समझ लीजिए लड़ाई लड़ रहे हैं इस वक्त, वो सारे अलग हो गए हैं। और सुनीता Kejriwal जो कभी राजनीति में सक्रिय नहीं थी, वो आगे आकर स्टार प्रचारकों की लिस्ट में भी ऊपर हो गई हैं और इस पार्टी में भी दूसरे नंबर की हो गई हैं। बाहर तो ये तक कहा जा रहा है कि वो इस वक्त आम आदमी पार्टी की सर्वे सर्वा हो गई हैं। अब स्थिति क्या बन रही है? भगवंत मान को लेकर कहा जा रहा है कि all is not well, Sanjay Singh को लेकर कहा जा रहा है all is not well with Arvind Kejriwal. तो पंकज जी से समझेंगे। पंकज प्रसून, मुझे ये बताइए, ये एकदम से सर्वे सर्वा हुई सुनीता Kejriwal, संजय सिंह बाहर आए तो सुनीता Kejriwal बैकफुट पर आ गई, लेकिन फिर जो स्टार प्रचारकों की लिस्ट जारी की गई है उसमें यह साफ मैसेज दिया गया है कि गांठ बांध लीजिए, आप सब बहुत नीचे हैं, सुनीता Kejriwal ऊपर हैं, पांचवें छठे नंबर नंबर पर रख दिया है बड़े-बड़े नेताओं को।
देखिए NAMRATA, तीन बातें मैं कहूंगा और दर्शक समझ जाएंगे। अरविंद Kejriwal ने खुद से जेल में कौन मिल सकेगा कौन नहीं, इसकी एक लिस्ट सौंपी थी। उसमें सुनीता Kejriwal थी, इनके बेटे थे, बेटी। पॉलिटिकल आदमी में सिर्फ एक संदीप पाठक थे जो कि राज्यसभा के सदस्य हैं।
संदीप हम्म।
बिल्कुल। अब आम आदमी पार्टी की ओर से कहा जा रहा है कि जेल के अंदर से अरविंद Kejriwal सरकार चलाएंगे, तो सरकार के कामकाज के लिए उनसे कौन मिल रहा है?
हम्म।
क्योंकि बाकी तो परिवार मिल रहा है और एक राज्यसभा के सदस्य मिल रहा है, तो जब तक मिलेंगे नहीं कामकाज चलेगा कैसे? तो वो शख्स जो मिल रहा है अरविंद Kejriwal से, बताया जा रहा है कि वो सुनीता Kejriwal, और जो भी मैसेज देना होता है अरविंद Kejriwal को बाहर के लिए, वो वाया सुनीता Kejriwal दे रहे हैं वो मैसेज, इंसान की इजाजत नहीं है।
हम्म।
दूसरी और महत्वपूर्ण बात कि जैसे ही जेल से संजय सिंह बाहर आते हैं, संजय सिंह ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करना शुरू कर दिया, लेकिन जब तक बाहर नहीं आए थे वीडियो संदेश कौन जारी कर रहा था?
सुनीता Kejriwal.
सुनीता Kejriwal.
हम्म।
किस कुर्सी पर बैठ के कर रही थी? जिस कुर्सी पर बैठ के अरविंद Kejriwal संदेश दिया करते थे।
Kejriwal. हम्म।
तो अब यह हुआ है कि अचानक संजय सिंह जब ज़्यादा एक्टिव हो गए तो सुनीता Kejriwal एक कदम पीछे हट गई कि भाई जब तुम ही तुम ही को करना है तो कर लो।
हम्म। हम्म।
उसके बाद उन्होंने वीडियो संदेश जारी नहीं किया। उसके बाद अरविंद Kejriwal और सुनीता Kejriwal की ओर से स्टार कैंपेनर की एक लिस्ट जारी की गई।
हम्म।
और मैं चाहता हूँ उस लिस्ट को आप दर्शकों को दिखाएँ। ये जो विंडो में चल रहा है वो लिस्ट है।
हम्म बिल्कुल।
देखिए सबसे ऊपर नाम कौन है इसमें? अरविंद Kejriwal का होना था, वहाँ तक कोई ये नहीं।
अरविंद Kejriwal. हम्म हम्म हम्म।
अब बताइए वरिष्ठता के लिहाज से पार्टी में दूसरा स्टार कैंपेनर कौन होना चाहिए था?
या तो मनीष सिसोदिया, और अगर वो जेल में है तो फिर संजय सिंह।
संजय सिंह। लेकिन है क्या, दूसरे नंबर पे सुनीता Kejriwal हैं और संजय सिंह जो कि जेल से बाहर हैं, अनुभव में सबसे ज़्यादा हैं, जो कि स्टार कैंपेनर हो सकते थे, वो कितने नंबर पे हैं आप ही बताइए?
हम्म। सातवें पे, सातवें नंबर पे।
छठे या सातवें नंबर पे होंगे वो।
हाँ, सातवें नंबर पे।
मतलब कि उनसे ऊपर संजय जै, वो जैन साहब हैं, मनीष सिसोदिया हैं, भगवंत मान हैं।
पंक हाँ। हम्म।
मतलब कि सारे लोग, मतलब कि वो उनका नंबर आप बताइए, आम आदमी पार्टी में सातवां या आठवां है क्या संजय सिंह का नंबर?
मैं आपको एक बार टॉप टेन, मैं एक बार टॉप टेन पढ़कर बता देती हूँ।
लेकिन जा
पंकज जी, अरविंद Kejriwal है दूसरे नंबर पर, सुनीता Kejriwal, तीसरे पर भगवंत सिंह मान को जगह दी गई है, चौथे पे मनीष सिसोदिया जबकि वो जेल में है, पाँचवें नंबर पर डॉक्टर संदीप पाठक जो बिल्कुल एक्टिवली काम नहीं कर रहे हैं, बस हाँ Kejriwal के खास है, मुलाकात कर लेते हैं उनसे जाकर।
बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल।
पंकज गुप्ता, जरा एक्सप्लेन करेंगे ये इ, इ, इस शख्सियत के बारे में, पंकज गुप्ता के बारे में, जो छठे नंबर पर,
ये राज्यसभा सदस्य हैं, ये गुप्ता जी राज्यसभा सदस्य हैं, जिन पर आरोप लगाते हुए कुमार विश्वास ने पार्टी छोड़ी थी कि पैसे का खेल हुआ है राज्यसभा के टिकटों में, वही गुप्ता जी हैं ये।
तो ये ये छठे नंबर पर हैं, सातवें नंबर पर संजय सिंह, आठवें पर गोपाल राय, नौवें पे Raghav चड्ढा।
हाँ।
सोचिए वो Raghav चड्ढा जो लंदन में बैठे हुए हैं, वो नौवें नंबर पर है, ग्यारहवें पे आ जाती हैं आतिशी, बारहवें पे सौरभ भारद्वाज।
हम्म। अब बताइए आउट ऑफ़ टेन हो गए आतिशी या सौरभ भारद्वाज, मतलब ये पहले दस में भी नहीं है।
हम्म।
मतलब कि इस लिस्ट में कुछ नेताओं को औकात बताई गई है कि देखो कायदे में रहोगे तो फ़ायदे में रहोगे, और मान लो कि सुनीता Kejriwal ही अगली हेड हैं, क्योंकि दूसरे नंबर पे वो महिला है जो कि आम आदमी पार्टी से कोई मतलब अब तक नहीं था, कोई पदाधिकारी नहीं, कोई अनुभव नहीं, लेकिन वही अरविंद Kejriwal से मिलेंगी।
हम्म।
सरकार चलाने को लेकर जो दिशा निर्देश होगा वो वाया सुनीता Kejriwal आएगा।
हम्म।
मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठकर सुनीता Kejriwal संदेश जारी करेंगी और स्टार प्रचारकों की लिस्ट में अरविंद Kejriwal के बाद सुनीता Kejriwal रहेंगी।
अच्छा, एक जानकारी और पंकज जी मिल रही है कि सुनीता Kejriwal जो प्रत्याशी मैदान में उतारे गए हैं लोकसभा चुनावों के लिए अलग अलग राज्यों में, उनके साथ रिव्यू मीटिंग कर रही हैं। कोई और इस बैठक में शामिल नहीं होता, सुनीता Kejriwal करती है मीटिंग।
बिल्कुल।
हाँ, ये बहुत महत्वपूर्ण है। इससे पहले जब लोकसभा चुनाव हुए थे NAMRATA 2019 में, तो टिकट दे रहे थे संजय सिंह उस वक्त, और जब 2024 आ गया तो सारा कुछ देख रही हैं सुनीता Kejriwal. जो भी नए कैंडिडेट, बिल्कुल आपने सही कहा, जो भी नए कैंडिडेट हैं जिनको आम आदमी पार्टी कैंडिडेट बना रही बना रही है, उससे सुनीता Kejriwal मुलाकात कर रही हैं और इस पूरे प्रोसेस से संजय सिंह को अलग रखा गया है। तो किसी पार्टी के लिए चुनाव बहुत क्रूशियल मोमेंट होता है और चुनाव का संचालन, कैंडिडेट से मिलना अगर सुनीता Kejriwal कर रही हैं, जबकि आज तक संजय सिंह किया करते थे, तो समझ जाइए कि अंदर कितनी छटपटाहट होगी।
हम्म, ठीक।
ना आप सर अरविंद Kejriwal जेल में उनसे मिलने को तैयार हैं, न कैंडिडेट से बातचीत करने दी जा रही है। ये बेचारे आम को लेकर खाली प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के लिए बने हैं कि Kejriwal ने पूरी खाई कि आम खाया। मतलब गजब, इतने सीनियर नेता की इतनी बेइज्जती हो रही है, बाकी जनता तो सब समझ रही है।
ठीक। एक और चीज गौर करने वाली बात है, 21 में यानी कल रांची में इंडिया गठबंधन की एक बड़ी रैली होनी है, तो जैसे सुनीता Kejriwal को हमने पहले देखा था, इस बार भी उनको मेन फोकस में रखा जाएगा।
बिल्कुल।
संजय सिंह जाएंगे लेकिन सहयोगी बनकर जाएंगे।
हम्म, बस वही पीछे वाले, जैसे आतिशी पीछे से बैठ के हंस रही थी ना, सुनीता Kejriwal सोनिया गांधी बात कर रही थी, तो बस वही पोजीशन मिला है।
हम्म। एक बात बताइए पंकज जी, ये, ये कहा जा रहा है कि बगावत होने वाली है और बहुत बड़ी बगावत होगी।
और मैं एक और राज की बात बता दूं, एक राज की बात बताऊं। बिल्कुल यही मैं राज की बात बता रहा था कि आम आदमी पार्टी में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है, क्योंकि आपको मैंने एक वीडियो में बताया था कि सात राज्यसभा के सदस्य हैं, उनमें से एक सदस्य को छोड़कर कोई एक्टिव नहीं है।
हम्म।
हरभजन सिंह क्रिकेट कमेंट्री कर रहे हैं, गुप्ता साहब अपना जुगाड़ देख रहे हैं, ये भाई पैसा वाला आदमी है, इसको मतलब कोई मतलब नहीं इन सब चीजों से। उसके बाद आप राज्यसभा स्वाति मालीवाल अमेरिका में है, Raghav चड्ढा लंदन में है, उसके बाद दो तीन और हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप बताइए इनमें से कौन एक्टिव दिख रहा है आपको?
नहीं, और अगर इन लोगों से पूछा भी गया तो अजीब अजीब से बयान आ रहे हैं।
Not even single person.
एक ने कहा मुझे आमंत्रित नहीं किया गया विरोध के लिए।
अब आप बताइए, बेटी का शादी था कि कार्ड भेजते? अरे पूरी पार्टी सड़क पे प्रदर्शन कर रहा है और आप आमंत्रण का इंतजार कर रहे हैं।
हम्म, और आपको आमंत्रण चाहिए।
आपका सबसे शीर्ष नेता जेल के अंदर भेजा जा रहा है और आप कह रहे हैं कि आमंत्रण नहीं दिया गया। मतलब ये तर्क क्या है भाई? मतलब कैसे आमंत्रण भेजता?
हम्म।
हो सकता है कि हमारे यहां तो शादी के कार्ड में कुछ अ, हल्दी लगा के अक्षर डाल के भेजा जाता था कि भाई साहब आप प्रदर्शन करने आ जाइए, ऐसा चाह रहे थे वो। मतलब गजब गजब ये है।
ये, ये रिएक्शंस हैं।
किसी का रहे, अच्छा बताइए, नहीं मैं बता रहा हूं, आई ऑपरेशन कराया मैं मान लेता हूं, आम आदमी पार्टी ने जो कहा, लेकिन लंदन में घूमते हुए नजर आ रहे हैं Raghav चड्ढा, कई मीडिया रिपोर्ट्स में आई है खबर, उनकी तस्वीरें आ रही है।
हम्म।
अब कैसा आंख का ऑपरेशन है जो कि लंदन में घूमने की इजाजत देता है लेकिन भारत आने की इजाजत नहीं देता।
लेकिन पंकज जी, बहुत सारे बहुत सारे वरिष्ठ पत्रकार इस बात को तवज्जो दे रहे हैं कि जल बोर्ड घोटाले से जुड़े हुए हैं Raghav चड्ढा, ये बात सही है क्या कि उनका नाम आ सकता है?
अभी बिल्कुल, इसलिए Raghav चड्ढा नहीं आ रहे हैं, इसलिए Raghav चड्ढा इसलिए नहीं आ रहे हैं कि जल बोर्ड घोटाले में उनका नाम है। उनको डर यह है कि अगर मैं भारत आया तो हो सकता है Kejriwal एंड कंपनी, जो कि बाकी सारे लोग जो हैं उनकी तरह मुझे भी जेल भेजा जाए, तो इसलिए अभी विदेश में है और वहीं से नेगोशिएशन कर रहे हैं। कई वीडियो में हमने कहा कि प्रयास कर रहे हैं। देखिए, एक प्रयास उन्होंने किया था, ये चुनाव की जब घोषणा हुई मुश्किल, जब Kejriwal जैसे ही जेल के अंदर गए ना, तो परिणीति चोपड़ा बीजेपी के एक बड़े नेता से मिली थी और बातचीत भी हुई। उस बड़े नेता ने पैरवी की कि Raghav चड्ढा को ले लो, पढ़ा लिखा आदमी है, पैसे वाला आदमी है, इसको देखो ना इसके साथ कितना न्याय हुआ, पंजाब का मुख्यमंत्री बनाना था, सारा कैंपेन पंजाब का Raghav चड्ढा ने संभाला, लेकिन अंत में Kejriwal ने भगवंत मान को बना लिया तो वो नाराज है, वो बहुत आपकी मदद कर सकता है। वो पैरवी लेके गए ऊपर, अमित शाह ने साफ साफ मना कर दिया कि इस स्टेज पे हम नहीं लेने जा रहे हैं किसी को नहीं, अगर उन्होंने किया है तो अपने कर्मों का फल भुगतेंगे।
हम्म।
उसके बाद क्या हुआ कि चड्ढा रह गए वहीं पे ब्रिटेन में ही और पत्नी आ गई भारत में।
हम्म।
और पत्नी देखिए ना, अभी हाल में परिणति की एक फिल्म रिलीज हुई है, कोई चमकीला करके है,
अमर सिंह चमकीला।
हाँ अमर सिंह चमकीला, उसमें सारा एक्टिविटी हुआ, वीडियो संदेश वहां से दे रहे हैं
हम्म।
और Kejriwal के लिए कुछ नहीं है। अब बताइए हम पत्रकार गलत हैं?
ठीक है, तो मतलब लेकिन लेकिन ऐसा ना हो कि अरविंद Kejriwal सुनीता Kejriwal को फ्रंट फुट पर तो ला रहे हैं पर ये गलती भारी पड़ जाए।
नहीं, कुल मिला के देखिए सिंपल सा है सब। नहीं नहीं, देखिए मैं साफ साफ कह देता हूं कि झारखंड में हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना सोरेन और दिल्ली में अरविंद Kejriwal की पत्नी सुनीता Kejriwal, दोनों को स्टेज में सेंटर स्थान दिया गया था इंडिया गठबंधन की जो रैली हुई थी रामलीला मैदान में, क्योंकि वो Kejriwal का दिशा निर्देश था कि भैया हम आपके गठबंधन में हैं तो हमने गठबंधन किया, पार्टी मेरी है, तो इन सब जो नेताओं को है इन लोगों को सड़क पर प्रदर्शन करने दीजिए, मेरी पत्नी बैठेगी सोनिया गांधी के बाजू में,
हम्म। हम्म। हम्म।
और मीडिया का फोकस इस पे होना चाहिए। उन्होंने कोशिश तो की थी कि Kejriwal की एक जेल वाली पोस्टर को स्टेज के आगे लगा दिया जाए और विभव ने लगवाया था उसको।
लगा भी दिया था लेकिन उतरवा दिया गया फिर। हम्म।
हाँ, जयराम रमेश ने कहा कि अरे ये क्या है, मतलब कि हमारे राहुल गांधी के रहते हुए स्टेज के सेंटर में जेल वाली फोटो Kejriwal की लगेगी, चलबो नहीं,
हम्म। हम्म।
तो उसको हटवा दिया। उसके बाद क्या हुआ कि सारा मीडिया कैप्चर, सोनिया गांधी और सुनीता Kejriwal बातचीत कर रही हैं।
हम्म।
अब बताइए उस पूरे फिजा में आम आदमी पार्टी के दूसरे नेता कहां थे? मुझे तो लग रहा है कि देखिए जेल गए तो मनीष सिसोदिया की भी पत्नी जेल गए, बेचारे संजय सिंह भी उस वक्त तक जेल में ही थे, उसके बाद सत्येंद्र जैन भी जेल गए, इन सब की पत्नियों को कहां स्थान मिला? स्टेज के नीचे, नीचे से बैठ के तालियां बजा रहे थे।
हम्म।
अब बताइए पार्टी को फॉर्म करने में इन सबका बराबर योगदान है कि नहीं?
है कि नहीं?
वही वही वही, उसी उसी चीज़ पे चर्चा हो रही है और इसी, बिल्कुल, इसीलिए पंकज जी मैं बार बार ये चीज़ पूछ रही हूँ कि ये गलती भारी ना पड़ जाए।
मनीष सिसोदिया का कम योगदान है क्या?
दर्शकों पर छोड़ देते हैं।
अच्छा, एक की पत्नी, सुनिए, एक एक और महत्वपूर्ण बात, मनीष सिसोदिया जब जेल गए तो उनसे बंगला खाली करवा लिया, उनकी पत्नी बीमार थी इसके बावजूद। Kejriwal जेल गए तो उनकी पत्नी शीश महल में आज भी विराजमान है, उनसे क्यों नहीं बंगला खाली करवा लिया?
लेकिन सिसोदिया ने इस्तीफा दिया था, उसके बाद बंगला खाली करवाया था ना, Kejriwal ने इस्तीफा नहीं दिया,
तो इसलिए तो लोग पूछ रहे हैं, इसलिए तो पूछ रहे हैं कि भैया सिसोदिया से इस्तीफा ले लिया, सत्येंद्र जैन से इस्तीफा ले लिया, तुम अपने, तुम क्यों नहीं दे रहे हो?
खुद क्यों नहीं दिया? हम्म
यहीं पे इसका जवाब है।
ठीक है,
इसलिए नहीं दे रहे हैं कि मेरी पत्नी शीश महल में रिमोट चलित पर्दे और कमोड का आराम ले, मजा लेते रहे।
चलिए ठीक है। दर्शक इस चर्चा को लेकर क्या सोचते हैं और क्या लगता है सुनीता Kejriwal को जिस तरीके से सर्वे सर्वा बनाया जा रहा है वो आम आदमी पार्टी को ले डूबेगा ये फैसला Kejriwal का? कमेंट सेक्शन में अपनी राय हमें जरूर दीजिएगा। नमस्कार।